नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल। दोस्तों, अगर आप कोई भी MIUI वाला फोन यूज करते हो जैसे Poco, Redmi, Xiaomi, MI phone, तो उसमें आपको एक खास फीचर मिलता है जिसका नाम है Second Space, और ये आपको मिलता है सेटिंग्स में, स्पेशल फीचर्स में, और ये वाकई एक स्पेशल फीचर है। इसके जरिए आप क्या कर सकते हो, आप अपने एक फोन को दो अलग-अलग फोन की तरह यूज कर सकते हो। मतलब एक तरीके से आप मल्टीपल प्रोफाइल यहाँ पे यूज कर सकते हो। एक ये प्रोफाइल जो होगी नॉर्मल प्रोफाइल, इसमें अलग फाइल्स होंगी, अलग डेटा होगा, अलग अकाउंट होगा, अलग वॉलपेपर, अलग थीम्स होंगी, अलग सेटिंग्स, सब कुछ यहाँ पे अलग होगा। और Second Space में भी सब कुछ अलग होगा। मतलब आपकी जो भी फाइल्स होंगी, जो भी डेटा होगा, जो भी सेटिंग्स होंगी, वो ओवरलैप नहीं होंगी। तो जो फर्स्ट स्पेस में जो आपकी फाइल्स है, फोटो है, सेटिंग्स है, वो आपको Second Space में नहीं देखने मिलेगी, और जो Second Space में है आपको वो फर्स्ट स्पेस में नहीं देखने मिलेगी। तो इसे इनेबल कैसे करते हैं, तो आपको जाना है सेटिंग्स में, फिर जाना है यहाँ पे स्पेशल फीचर्स में, और यहाँ पे मिलेगा आपको ऑप्शन Second Space का। आपको इस पे टैप करना है और यहाँ पे करना है टर्न ऑन Second Space. यहाँ पे फिर क्रिएटिंग Second Space आएगा और यहाँ पे टू स्पेसेस वन डिवाइस, इसका मतलब कि वन डिवाइस पे आप दो अलग-अलग प्रोफाइल के साथ अपने फोन को यूज कर सकते हो। आपको करना है यहाँ पे कंटिन्यू, और फिर यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक होगा यूजिंग अ शॉर्टकट, एक होगा यूजिंग अ पासवर्ड। हमें पासवर्ड से करना है ताकि आप पासवर्ड डाल के ही Second Space को इनेबल करो, ताकि अच्छा रहे आपकी प्राइवेसी के लिए। तो हम यहाँ पे करेंगे यूजिंग अ पासवर्ड और करेंगे कंटिन्यू। फिर यहाँ पे आपको पासवर्ड सेट करना पड़ेगा Second Space के लिए, तो हम यहाँ पे करेंगे सेट नाउ। और यहाँ पे सबसे पहले आपको फर्स्ट स्पेस का पासवर्ड देना है, मतलब जो आप नॉर्मल प्रोफाइल में यूज करते हो आपके लॉक स्क्रीन पे, वो पासवर्ड यहाँ पे एंटर करना है सबसे पहले। नेक्स्ट करना है और फिर आपको अब Second Space का पासवर्ड यहाँ पे देना है। तो मैं यहाँ पे Second Space के लिए अलग पासवर्ड बनाऊंगा, दोनों का पासवर्ड अलग-अलग होना चाहिए। और फिर यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट भी देना है, तो आप यहाँ पे दे सकते हो, और ये काफी अच्छा है। फिंगरप्रिंट देने से आप क्विकली स्विच कर सकते हो फर्स्ट स्पेस में से Second Space में। तो हम यहाँ पे करेंगे सेट नाउ, और फिर आपको यहाँ पे फर्स्ट स्पेस का पासवर्ड देना है, नेक्स्ट। और फिर यहाँ पे आपको Second Space के लिए जो फिंगरप्रिंट है वो स्कैन करना है। आपको याद रखना है, जो आपने नॉर्मल प्रोफाइल में जो भी फिंगर का फिंगरप्रिंट स्कैन किया होगा आपको वो स्कैन नहीं करना है, आपको अलग फिंगर का स्कैन करना है। तो मैं यहाँ पे नॉर्मल प्रोफाइल के लिए मैं ये फिंगर यूज करता हूँ, लेकिन अब मैं यहाँ पे Second Space के लिए इस फिंगरप्रिंट का यूज करूंगा। तो मुझे यहाँ पे इसे स्कैन करना है, ठीक है। और यहाँ पे Second Space को पासवर्ड मतलब यहाँ पे कंफर्म करना है, नेक्स्ट करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे स्कैन करना है अपना फिंगरप्रिंट, और हो गया। और आपको करना है यहाँ पे डन, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे बैक आना है और यहाँ पे करना है कंटिन्यू।
और यहाँ पे आपने अब second space इनेबल कर दिया है, आप यहाँ पे देख सकते हो। ये पूरी तरह से अलग है, यहाँ पे वॉलपेपर भी अलग है, यहाँ पे सेटिंग्स भी अलग है और यहाँ पे ऊपर में आपको देखने मिलेगा second space का आइकन, आप यहाँ पे देख सकते हो। और यहाँ पे जो ब्राइटनेस है वो भी यहाँ पे ऑटो पे हो चुकी है, क्योंकि मैंने यहाँ पे सेटिंग्स चेंज कर ली है, मतलब प्रोफाइल चेंज किया है तो सेटिंग्स भी यहाँ पे चेंज हो चुकी है। अब second space का मतलब क्या है, जैसे आप देखोगे अगर गैलरी में, तो गैलरी में आपको यहाँ पे कोई भी फोटो देखने नहीं मिलेगी, ठीक है। लेकिन अगर आप यहाँ पे कैमरा में जाके फोटो क्लिक करोगे, ठीक है, मैंने यहाँ पे मान लो दो फोटोज क्लिक कर दिए, ठीक है, तो अब अगर जाओगे आप बैक गैलरी में तो आपको यहाँ पे दो फोटोज मिल जाएंगी। ये है second space की गैलरी, मतलब यहाँ पे आपने जो नॉर्मल प्रोफाइल में, नॉर्मल स्पेस में जो आपने फोटोज रखी है गैलरी में, वो आपको यहाँ पे नहीं देखने मिलेगी। और अगर आप प्ले स्टोर को भी ओपन करोगे तो आपको यहाँ पे अलग से गूगल अकाउंट यहाँ पे साइन इन करना पड़ेगा, क्योंकि फर्स्ट स्पेस में आपका गूगल अकाउंट अलग होगा और second space में आपका गूगल अकाउंट अलग होगा। तो आपको यहाँ पे दोनों अलग-अलग तरीके से यूज करना है। और अगर आप ओपन करोगे इसे फाइल मैनेजर को, तो आप देखोगे यहाँ पे जिस तरीके से मैं पहली बार ओपन कर रहा हूँ उस तरीके से मुझे यहाँ पे शो हो रहा है और मुझे यहाँ पे करना है एग्री एंड कंटिन्यू अलाउ। तो आप देखोगे यहाँ पे, यहाँ पे कोई भी फाइल नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे डीसीआई में जो मैंने फोटोज क्लिक की है बस वही है। इसके अलावा यहाँ पे डाउनलोड में मैंने कई सारे कुछ फाइल्स डाउनलोड किए, लेकिन यहाँ पे है ही नहीं, क्योंकि मैंने फर्स्ट स्पेस में डाउनलोड किया है, second space में डाउनलोड नहीं किया है। तो मैं जैसे आपको बताया, फर्स्ट स्पेस second space की जो फाइल्स होंगी कभी भी ओवरलैप नहीं होंगी। जो फर्स्ट स्पेस में है वो फर्स्ट स्पेस में ही रहेगा, second space की फाइल second space में ही रहेगी, second space की फाइल आपको फर्स्ट स्पेस में नहीं दिखाई देगी और फर्स्ट स्पेस की फाइल आपको second space में नहीं दिखाई देगी। तो इस तरीके से आप दो अलग-अलग अकाउंट के साथ या फिर आप कह सकते हो कि दो अलग-अलग तरीके से अपने फोन को यूज कर सकते हो। दोस्तों ये तब जरूरी होता है जब मान लो आपको अपने फोन को प्राइवेटली यूज करना है, अगर आपको अपने फाइल्स को, फोटोज को हाइड करके रखना है, मान लो आपने कौन से ऐप्स डाउनलोड किए, कौन से गेम्स डाउनलोड किए, किसी को दिखाना नहीं है, तो आप यहाँ पे आकर second space में आकर सब कुछ यहाँ पे प्राइवेटली कर सकते हो, किसी को भी पता नहीं चलेगा। अगर आपको स्विच करना हुआ, ये है second space, अगर आपको वापस जाना हुआ फर्स्ट स्पेस में तो आपको यहाँ पे स्विच का आइकन दिखाई देगा, आप इस पे टैप कर सकते हो। फिंगरप्रिंट देना है आपको फर्स्ट स्पेस का, तो फर्स्ट स्पेस का फिंगरप्रिंट ये है, ठीक है, second space के लिए ये है, तो मुझे यहाँ पे ये वाला फिंगरप्रिंट देना है। तो आप देखोगे यहाँ पे ये फर्स्ट स्पेस आ चुका है। और अच्छी बात क्या है, अगर आप देखोगे यहाँ पे गैलरी में, गैलरी में मेरी फोटोज यहाँ पे अलग है, आप यहाँ पे देख सकते हो। जो मैंने second space में क्लिक की ना, ये फोटोज यहाँ पे नहीं दिखाई देगी और ये फोटोज आपको second space में नहीं दिखाई देगी। दोस्तों इतना ही नहीं, आप अगर मान लो किसी भी ऐप में हो, किसी भी सेटिंग्स में हो या फिर कहीं पे भी हो, मान लो मैंने इस फोटो को ओपन किया है और मैं यहाँ पे इसे एडिट कर रहा हूँ, ठीक है, अब एडिटिंग मोड में हूँ और मैंने अपने फोन को लॉक कर दिया है। अब मान लो आपको लगता है कि आपको क्विकली second space को ओपन करना है, तो आपको क्या करना है, आपको अपने फोन को मतलब अनलॉक करके फर्स्ट स्पेस में जाने की जरूरत नहीं है। आप डायरेक्टली फिंगरप्रिंट को स्कैन करोगे second space वाला, डायरेक्ट second space यहाँ पे ऑन हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हो।
तो ये हो गया Second Space ओपन। आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे Second Space का आइकन भी है और यहाँ पे गैलरी में आप देखोगे तो यहाँ पे जो फोटोज थी फर्स्ट स्पेस वाली वो यहाँ पे नहीं है, मतलब ये Second Space ही है। तो यहाँ पे सब कुछ अलग होता है। यहाँ तक कि क्रोम को भी आप ओपन करोगे तो आपको यहाँ पे पहले की तरह क्रोम को सेटअप करना पड़ेगा, आप यहाँ पे देख सकते हो। इसके अलावा आपको यहाँ पे अगर फर्स्ट स्पेस में से जो ऐप्स है उन्हें यहाँ पे ऐड करने हुए तो आप वो भी कर सकते हो। जैसे फर्स्ट स्पेस में मैंने कुछ गेम्स को डाउनलोड किया है लेकिन यहाँ पे गेम्स आए नहीं है, तो अगर आप गेम्स को दोनों तरफ यूज करना चाहते हो फर्स्ट स्पेस में भी और Second Space में भी, तो आप ऐसा भी कर सकते हो। तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा सेटिंग्स में, यहाँ पे फिर जाना पड़ेगा आपको स्पेशल फीचर्स में, Second Space में, और यहाँ पे इसकी आपको सेटिंग्स मिल जाएगी। तो यहाँ पे आपको जाना है नीचे मूव डेटा, आपको इस पे टैप करना है और आपको अपना फिंगरप्रिंट देना है यहाँ पे फर्स्ट स्पेस वाला। फर्स्ट वाला फिंगरप्रिंट क्यों देना है आपको, क्योंकि फर्स्ट वाले प्रोफाइल में से ही आपको जो ऐप्स है उन्हें मूव करना है। तो यहाँ पे आपको करना है ऐप सेटिंग, और यहाँ पे आप देख सकते हो मुझे अगर बीजीएमआई को करना है तो मैं यहाँ पे टैप करूंगा और यहाँ पे करूंगा यूज्ड इन बोथ स्पेसेस। मतलब आप एक तो इस गेम को फर्स्ट स्पेस में यूज कर सकते हो या फिर Second Space में यूज कर सकते हो या फिर आप बोथ स्पेसेस दोनों ही जगह पे आप यूज कर सकते हो इसे। सीओडी को भी मैं ऐसे कर सकता हूँ और यहाँ पे जो टेम्पल रन है उसे भी मैं इस तरीके से कर सकता हूँ। अगर आप देखोगे अब यहाँ पे तो आप यहाँ पे देख सकते हो, आपको यहाँ पे गेम देखने मिलेंगे। तो आप यहाँ पे दो अलग-अलग प्रोफाइल के साथ गेम खेल सकते हो अपने एक ही फोन में, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे इसका मतलब है क्या, अगर आपको किसी भी ऐप को दो अलग-अलग प्रोफाइल के साथ यूज करना हुआ तो आप किसी भी ऐप को यहाँ पे यूज कर सकते हो Second Space में। और दोस्तों आपको याद होगा Second Space को ऑन करने से पहले मैंने एक फोटो को गैलरी में एडिटिंग मोड में ऑन किया था फर्स्ट स्पेस में। तो अगर आप इसे लॉक करोगे, ठीक है, मैंने मान लो इसे लॉक कर दिया। अब अगर आपको फर्स्ट स्पेस ओपन करना है तो आपको फिंगरप्रिंट पहला वाला देना है। तो यहाँ पे डायरेक्टली फर्स्ट स्पेस ओपन हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हो। और आप यहाँ पे देख सकते हो जहां से मैंने एंड किया था, मतलब वहीं से स्टार्ट हुआ है। यहाँ पे मैंने अपने फोन को लॉक किया था और मैं चला गया था Second Space में, और जैसे मैं फर्स्ट स्पेस में आया तो जहां पे मैंने, मतलब मैं जहां पे था लास्ट टाइम वहीं पे मैं आ चुका हूं। तो ये काफी बढ़िया है, मतलब आप जहां पे एंड करते हो वहीं पे आ जाते हो डायरेक्टली। अगर मुझे वापस जाना हुआ Second Space में तो मैं जाऊंगा Second Space में, तो लॉक करूंगा और Second Space का जो फिंगरप्रिंट है उसे स्कैन करूंगा और यहाँ पे Second Space ऑन हो जाएगा। और अब आपको कौन कौन सी सेटिंग्स मिल जाती है Second Space में, तो आप जाओगे यहाँ पे सेटिंग्स में, स्पेशल फीचर्स में, Second Space में आप देख सकते हो यहाँ पे पहला होता है Second Space पासवर्ड, आपको इसे ऑन ही रखना है, ठीक है, आपको इसे ऑफ नहीं करना है। चेंज पासवर्ड, आप यहाँ से पासवर्ड को चेंज कर सकते हो। फिर यहाँ पे होता है Second Space फिंगरप्रिंट, मतलब Second Space को एक्टिवेट करने के लिए आपको कौन सा फिंगरप्रिंट यूज करना है तो आप यहाँ पे हमने तो दे दिया है ऑलरेडी यहाँ पे, लेकिन आप यहाँ पे ऐड भी कर सकते हो। मान लो आपको ये हाथ का देना हुआ फिंगरप्रिंट अलग अलग, तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो और अलग अलग फिंगरप्रिंट दे सकते हो। फिर यहाँ पे फर्स्ट स्पेस सेटिंग्स और यहाँ पे second space settings. First space में आपको मिल जाएगा सेटिंग्स में शॉर्टकट second space का, जैसे आपको पता था स्पेशल फीचर्स में आपको मिल जाता है। तो आपको इसे दिखाना है तो आप इसे दिखा सकते हो। मतलब जैसे अगर आप इसे डिसेबल करोगे ना तो फर्स्ट स्पेस में आपको second space का शॉर्टकट नहीं मिलेगा। और यहाँ पे होम स्क्रीन शॉर्टकट, अगर आपको second space वाला जो ये शॉर्टकट है होम स्क्रीन में ऐड करना हुआ फर्स्ट स्पेस में तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। और यह है show notification from second space, और ये नीचे आता है show notification from first space. इसका मतलब क्या है कि अगर आप second space में हो तो अगर आप चाहते हो कि फर्स्ट स्पेस की नोटिफिकेशन आए तो आपको इसे ऑन करना है। अगर आप फर्स्ट स्पेस में हो, अगर आप चाहते हो कि second space की जो भी नोटिफिकेशन है आपको मिले तो आपको इसे ऑन करना है। अगर आप इसे डिसेबल कर दोगे तो फर्स्ट स्पेस की नोटिफिकेशन फर्स्ट स्पेस में ही आएगी, second space की नोटिफिकेशन second space में ही आएगी, ओवरलैप नहीं होंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे होता है होम स्क्रीन शॉर्टकट्स, तो आपको अगर होम स्क्रीन शॉर्टकट दिखाना हो second space का, यहाँ पे second space का, तो आप यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे स्विच दिखा रहा है, यही है शॉर्टकट। और फिर यहाँ पे होता है मूव डेटा, जैसे मैंने आपको बताया अगर आपको फर्स्ट स्पेस में से किसी भी ऐप को second space में मूव करना हुआ तो आप यहाँ पे मूव कर सकते हो किसी भी ऐप को, दोनों जगह पे आप यूज कर सकते हो, अलग अलग प्रोफाइल के साथ, अलग अलग अकाउंट के साथ। इसके बाद होता है यहाँ पे स्विचिंग बिटवीन स्पेसेस, तो अगर यहाँ पे आप टैप करोगे तो आप फर्स्ट स्पेस में चले जाओगे, लेकिन यहाँ पे होता है second space आइकन, तो अगर आप देखोगे ऊपर में आपको दिखा रहा है second space का आइकन, अगर मैं यहाँ पे डिसेबल कर दूंगा तो यहाँ पे आइकन नहीं मिलेगा। अगर आप इसे करते हो तो आपको पता चलेगा कि आप second space में हो, ठीक है। फिर यहाँ पे होता है डिलीट second space, तो आप second space को डिलीट कर सकते हो जब चाहे तब। अगर मैं यहाँ पे करूंगा स्विचिंग बिटवीन स्पेसेस तो आप देखोगे यहाँ पे फर्स्ट स्पेस एक्टिव हो जाएगा और मुझे फर्स्ट जो फिंगरप्रिंट है उसे ही स्कैन करना है, तो यहाँ पे फर्स्ट स्पेस एक्टिवेट हो चुका है, आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप जाओगे सेटिंग्स में, second space में आप यहाँ से भी कर सकते हो, स्पेशल फीचर में जाकर इसे activate, go to second space, या फिर अगर आपको इसे डिलीट करना हो तो आप यहाँ से डिलीट कर सकते हो, लेकिन आपके अलावा इसे कोई भी डिलीट नहीं कर पाएगा क्योंकि डिलीट करने के लिए आपको यहाँ पे पासवर्ड मांगा जाएगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे हूँ फर्स्ट स्पेस में, अगर मैं जाऊँ second space में तो मुझे ये वाला फिंगरप्रिंट स्कैन करना पड़ेगा, तो मैं आ चुका यहाँ पे second space की सेटिंग्स में। आपने देखा जहां पे मैंने एंड किया था मेरा वर्क वहीं पे मैं डायरेक्ट आ चुका हूं। मतलब आप जहां पे होते हो, जब आप स्विच करते हो, स्विच करने से पहले आप जहां पे थे उसी ऐप में, उसी सेटिंग्स में आप आ जाते हो, तो आप रिज्यूम कर सकते हो अपने वर्क को। ये काफी बढ़िया फीचर है और आप अच्छे से यहाँ पे स्विच कर सकते हो। इसका मतलब जैसे मैंने आपको बताया, आप सीक्रेटली अपने प्रोफाइल को यूज कर सकते हो, एक अलग फोन की तरह आप यूज कर सकते हो second space को।
जो आपके अलावा कोई भी और नहीं देख पाएगा, कोई भी और नहीं एक्सेस कर पाएगा। तो दोस्तों ये है सबसे बढ़िया फीचर MIUI का, जो मुझे लगता है आपको मिल जाता है सभी Poco, Redmi, Xiaomi, MI phone में, जिसे कहते हैं Second Space. और इतना ही नहीं, जो भी आप यहाँ पे कुछ भी डिलीट करोगे वो Second Space में डिलीट नहीं होगा, और जो भी Second Space में डिलीट करोगे वो यहाँ पे फर्स्ट स्पेस में डिलीट नहीं होगा। तो एक तरीके से आप अलग-अलग दो फोन यूज कर रहे हो अपने एक ही डिवाइस में। तो दोस्तों ये था इस वीडियो में। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो, आप मुझे Instagram या फिर ट्विटर पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।